नमस्कार दोस्तों, सभी को जय हिंद। Welcome back another video. उम्मीद करता हूँ प्यारे दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे। फाइनली बात करें दोस्तों एक और लेटेस्ट भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये जो वैकेंसी निकल के है, परमानेंट पोस्ट निकल के आई दोस्तों, और ये जो वैकेंसी निकल है कैंटोनमेंट बोर्ड। जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हो, जो पहले जो वैकेंसीज आई थी वो धीरे धीरे आना स्टार्ट हो चुकी है दोस्तों। मैंने आपको पहले भी बताया था कि वैकेंसीज आना बंद नहीं होगी, धीरे धीरे सारी वैकेंसीज है जो कि ओपन हो जाएगी, ठीक है। और मैं आपको बता दूं इनका इतना फास्ट प्रोसेस रहता है दोस्तों, बहुत ज़्यादा, ठीक है। Cantonment board ministry of defence के अंडर आता है, यानी कि भारतीय सेना के अंदर आता है, इंडियन आर्मी के अंडर आता है, ठीक है। ये जो वैकेंसी निकल गई दोस्तों कैंटोनमेंट बोर्ड जम, जम्मू कैंट नई भर्ती 2024 की तरफ से एडवर्टाइजमेंट जो कि पब्लिश किया गया है, और ये परमानेंट पोस्ट है दोस्तों जो कि आपके 60 साल तक आपकी रहने वाली है, ठीक है। सबसे पहले और सबसे पहले और सबसे तेज़ न्यूज़ मिलने वाला हमारा एक चैनल है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना, और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आपका लाइक मुझे वीडियो बनाने पे मजबूर कर देता है, मुझे मोटिवेट भी मिलता है। ओके, यहाँ पे बात करें दोस्तों, ऑल इंडिया स्टूडेंट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। आप हरियाणा, पंजाब, यूपी, बिहार, पंजाब किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक सभी स्टूडेंट इस भर्ती में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं इसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन की ओर। वेबसाइट से इसका नोटिफिकेशन है जो कि हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं दोस्तों। रिक्रूटमेंट के ऑप्शन में जाएंगे, रिक्रूटमेंट के ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों, जम्मू छावनी की तरफ से मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर आता है। यहाँ पे दो नंबर पॉइंट देख सकते हैं दोस्तों, न्यू रिक्रूटमेंट, ठीक है। और ये कल के दिन ही जो कि पब्लिश किया गया है दोस्तों, ठीक है। तो ये जो नोटिस है वो हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, आप सभी को बिल्कुल क्लियर करने वाला हूँ डाउट आप सभी के। ये जो वैकेंसी निकल गई जम्मू छावनी से, जम्मू कैंट से वैकेंसी आउट की गई है, और ये एड डेट जो देख सकते हैं 8 अक्टूबर 2024 के दिन पब्लिश किया गया है, ठीक है। तो ये जो वैकेंसी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आते हैं दोस्तों, और ये परमानेंट पोस्ट है दोस्तों। यहाँ पे देखिए, ठीक है, मैं आपको इसकी जो डेट है, स्टार्टिंग डेट और अप्लाई डेट के बारे में बता दूँ। इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, ऑफलाइन तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, जो कि 10 तारीख 10वां महीना 2024 से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट किया जा रहा है। क्लोजिंग डेट जो यहाँ पे रखी गई है 31 तारीख 10वां महीना 2024 लास्ट डेट रखी गई है। ओके, सबसे पहले यहाँ पे देखिए दोस्तों, ऑफलाइन तरीके से इस भर्ती का एप्लीकेशन फॉर्म है अप्लाई करना पड़ेगा। ये आप सभी को मैंने डाउट क्लियर कर दिया है, ठीक है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट रहने वाली दोस्तों, ठीक है। ऑफलाइन तरीके से एप्लीकेशन सबमिट करना है, जो कि 31/10/2024 के शाम के 4 बजे तक आप सभी को स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप भेज सकते हो दोस्तों। फिजिकली भी आप दे के आ सकते हो, बट जो दूर के कैंडिडेट है वो आप कैसे भी भेजोगे, स्पीड पोस्ट के माध्यम से ही भेजना है। स्पीड पोस्ट, रजिस्ट्री पोस्ट के माध्यम से आपको फॉर्म भर के भेज देना है, ठीक है। नंबर ऑफ पोस्ट के यहाँ पे जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है दोस्तों, जो कि पे लेवल यहाँ पे पच्चीस पाँच सौ दिया गया है। पच्चीस पाँच सौ से लेके इक्यासी सौ रुपये यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। इक्यासी हज़ार सौ रुपये यहाँ पे दिया गया है दोस्तों, ठीक है। यूआर की कोई सीट नहीं है, यूआर वाले अप्लाई नहीं कर सकते, एससी वाले भी अप्लाई नहीं कर सकते, एसटी की एक सीट है, अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबल है, इंटरेस्टेड कैंडिडेट है तो अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। एसटी वाले, ओबीसी के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी टोटल यहाँ पे तीन वैकेंसी है। अगर आपने ग्रेजुएशन पास किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर ग्रेजुएशन अगर आपने पास आउट की है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पैंतीस वर्ड टाइपिंग स्पीड मांगी है दोस्तों, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ग्रेजुएशन आपने किसी भी स्ट्रीम से की हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे यहाँ पे जूनियर असिस्टेंट की एज के बारे में। अगर आपकी एज इक्कीस से लेके तीस साल के अंडर है, यानी कि यूआर कैटेगरी की इक्कीस से लेके तीस साल के अंडर आती है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा मोबाइल टेढ़ा हो रहा है लेकिन कोई बात नहीं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, आपकी जो एज काउंट की जाएगी एक ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आपकी जो एज है वो काउंट की जाएगी। अगर आप ई डब्ल्यू एस और यू आर कैटेगरी से हैं तो आपको कोई भी एज रजिस्ट्रेशन नहीं मिलने वाला। अगर ओ बी सी से है तो तीन साल का एज रजिस्ट्रेशन अलग से मिलेगा, यानी कि यहाँ पे तैंतीस साल तक अप्लाई कर सकता है ओ बी सी स्टूडेंट, ठीक है। और एस सी स्टूडेंट यहाँ पे पैंतीस साल तक अप्लाई कर सकता है, ठीक है। अगर फिजिकली हैंडीकैप है तो दस साल और एक्स्ट्रा मिलेंगे दोस्तों, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है तो वो S C S T candidate है डिपार्टमेंटल, तो वो पैंतालीस साल तक अप्लाई कर सकता है। बिल्कुल जेन्युइन है, आप लोग जाके वेबसाइट पे भी देख सकते हैं। कोई भी फेक ऐप का भाई एक ही जो भी अपडेट लेके आता है एकदम रियल लेके आता है, कोई भी फेक अपडेट नहीं लेके आता। आपको जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो ऑफलाइन तरीके से ही पेड करना पड़ेगा। ओबीसी की यहाँ पे बारह सौ रुपये फ़ीस है भाई। उसके बाद ई डब्ल्यू एस की यहाँ पे बारह सौ रुपये फ़ीस पे करना पड़ेगा और एक्स सर्विसमैन है या डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है बारह सौ रुपये फ़ीस पे करना पड़ेगा। Female S C S T physically handicap वगैरह कैंडिडेट है तो आठ सौ रुपये फ़ीस पे करना पड़ेगा, ठीक है। और ये बैंक ड्राफ्ट कटवाना पड़ेगा दोस्तों, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, किस नाम से, कैंटोनमेंट बोर्ड जम्मू के नाम से आपको कटवाना पड़ेगा, ठीक है। और ऑफलाइन मोड से ही आपको कटाना है, बाय हैंड या बाय पोस्ट तरीके से आप कटवा सकते हो और स्लिप भी भेज सकते हो, ठीक है।
यहाँ पे मैंने आप सभी को बता दिया, एडमिट कार्ड भी इसका बहुत जल्दी आएगा, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई होने के बाद आपको यानी कि एक पंद्रह दिन के अंदर इसका जो एडमिट कार्ड है वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और इस वेबसाइट पे ही देखने को मिलेगा दोस्तों, ओके। और आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कहाँ पे भेजना है, सारे के सारे डॉक्यूमेंट अटैच कर देना, दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की मार्कशीट, ग्रेजुएशन की मार्कशीट, वो सब आपको अटैच कर देनी है। और इस एड्रेस पे आपको फॉर्म भर के भेजना है। ये एड्रेस दिया गया है office of the Jammu cantonment board, ठीक है। इस एड्रेस पे आपको स्पीड पोस्ट, रजिस्ट्री पोस्ट के माध्यम से भेज सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट आपको लगाना है, दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो अटैच करने हैं दोस्तों, ठीक है। और दसवीं और बारहवीं के जो मार्कशीट है उसकी फ़ोटोकॉपी और बीए की मार्कशीट आपको अटैच करनी है, ठीक है। अगर आप ई डब्ल्यू एस है तो वो आपको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा, ओबीसी है तो ओबीसी सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा, ठीक है। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। बाकी आपके पास टाइपिंग सर्टिफिकेट है तो आप लगा सकते हो, अन्यथा कोई ज़रूरी नहीं है। आपका जो एडमिट कार्ड आएगा वो ऑनलाइन तरीके से एडमिट कार्ड आएगा, बट आपका जो रिटन एग्जामिनेशन होगा वो ऑफलाइन तरीके से कंडक्ट कराया जाएगा। और मैं आपको बता दूं, इशू बाय जितने भी एडमिट कार्ड है, चाहे आपके चालीस परसेंट हो तब भी आपका एडमिट कार्ड है वो आने वाला है। इन्होंने साफ साफ यहाँ पे बताया है दोस्तों, आपका जो रिटन एग्जाम होगा हंड्रेड नंबर का होने वाला है रिटन एग्जामिनेशन, जो कि ओ एम आर बेस होगा दोस्तों। ओ एम आर बेस यानी कि ऑफलाइन तरीके से आप सभी का रिटन टेस्ट है वो होने वाला है। आप सभी का जो स्किल टेस्ट होगा वो आपका कैसे होगा दोस्तों, कंप्यूटर पे होगा, कैसे होगा, ठीक है दोस्तों। आपका जो कंप्यूटर पे स्किल टेस्ट हो सकता है, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, ओके। बाकी जो आपका रिटन टेस्ट होगा वो कहाँ पे होगा, जम्मू में ही होगा, जहाँ की वैकेंसी है वहीं पे आपका जो रिटन टेस्ट होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे इसका सिलेबस देख सकते हो, जूनियर असिस्टेंट का जो सिलेबस दिया गया यहाँ पे देखिए तो जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग दी गई दोस्तों, ठीक है। इंग्लिश दी गई दोस्तों, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड दी गई है, ठीक है, जनरल अवेयरनेस दी गई, ये इसका सिलेबस दिया गया दोस्तों, ठीक है। 120 नंबर का आपको 120 मिनट आपको टाइम मिलने वाला है क्वेश्चन पेपर आप सभी को, इसका जो मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, ओके, कोई ज़्यादा वो नहीं है, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं वीडियो को लाइक कर देना, और इसका एप्लीकेशन फॉर्म भी दे दिया मैंने, वीडियो के नीचे लिंक मिलेगा, वहाँ से इसका एप्लीकेशन फॉर्म भी भर सकते हैं, ठीक है। ये एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है, इसको आप भर सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ओके। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, कोई भी डाउट हो, ओके, कोई भी क्वेरी है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ऐसी अपडेट आती रहती है। चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, लव you दोस्तों।